पुरू मामा की एंट्री हो जाएगी शो के अंदर और उसके बाद पुरू मामा आते ही नायरा को कुछ इसकदर टच करेंगे कि नायरा को उनका टच करना बिल्कुल पसंद नहीं आएगा और वो उनकी इन हरकतों से समझ जाएगी कि ये इंसान कुछ ठीक नहीं है लेकिन फिर भी क्योंकि पुरू मामा कार्तिक के घर की सदस्य हैं इसलिए नायरा अपने आपको ही समझा देगी और एज़स्ट करने की कोशिश करेगी क्योंकि नायरा ये सोच रही है कि शायद उसी से कोई गलती हुई होगी वहीं अब आपको ये बता देते हैं कि जल गी शो में जब मानसी देखे की पुरू मामा को तो वो भी काफी घरा जाएगी और फिर नायरा सोचे की कि आखिर ऐसा क्यों हुआ अब हम आपको ये भी बताते हैं कि एपकमिंग एपिसोड में यानि कि सोमवार को आप क्या देखने वाले हैं तो दोस्तों पुरू मामा की हरकतें कम होने की बजाए अब बढ़ती जाएंगी धीरे धीरे वो नायरा के नजदीक जाने की कोशिश करेंगे और इसके लिए वो अपनी बेटी के प्रोजेक्ट में नायरा को शामल कराने की बात कहेंगे पूरे घरवालों के सामने नायरा ये सुनकर शौक्ट हो जाएगी लेकिन कोई रियाक्शन नहीं देगी क्योंकि अभी तक वो पूरु मामा को ठीक से समझ नहीं पाई है पुना तो उन्हें पुरा इंसान कह सकती है अभी और नहीं उन्हें सही छहरा सकती है अब जब तक नायरा बाल की खाल नहीं उतार देती तो अब तक भला वो कैसे किसी निशकर्ष पे पहुँच जाए अब अपकमिंग एपिसोड में अगर वाकई में पुरु मामा की तरफ आ जाती है नायरा तो फिर उसे उनकी सच्चाई पता करने में ज़्यादा समय नहीं for more details subscribe our channel and please hit the bell icon so you never miss update from top news